हेलो स्टुडेंट्स वेलकम टो हमारी सरकारी नौकरी तो आईए देखते हैं कि आज की जॉब अपडेट क्या है वो इंडियन नेवी से निकल क्या रही है इसको कि द इंडियन नेवी हम लोग रेस्पेक्ट में लिखते हैं यहाँ पर जो वेकेंसी है वो वेकेंसी है आपकी SSC Executive की जहाँ पर details हम लोग देखते हैं कि educational qualification क्या मांग रखा है तो SSC Executive में सबसे पहले तो bond date दिया हुआ है कि 2 जनवरी 1998 से 1 जुलाई 2003 के बीच में आपकी bond date होनी चाहिए इसके अलावा अगर बात करें तो 60% marks आपके होने चाहिए 10th या 12th में अंग्रेजी subject में English subject में 60% marks होने चाहिए या आपने MSC, B, BTEC, MTEC, Computer Science या allied branch information technology software system यानि उसके allied branch में अगर आपने किया है तो आप इस form को भरने के लिए eligible है MCA या BCA, BSC आपने Computer Science एक कर रखा है तब भी आप eligible है इस post के लिए Total number आप vacancy की बात करें तो 50 vacancies है जो men and women दोनों के लिए है अगर last date की बात करें तो 5 अगस्ट 2022 से 15 अगस्ट 2022 के बीच में ये form open रहेगा और इस form को आप fill up कर सकते हैं यहाँ पर एक weightage दिया गया है NCC candidates के लिए जिनके पास NCCC certificate है उनको 5% का weightage दिया गया है cut off marks में अब अगर बात करें कि selection के लिए तो सबसे पहले तो short listing जो होगी SSB के लिए वो short listing आपके अगर आपने b-tech कर रहे हैं और आप pursuing में हैं final year में है तो आपके fifth semester के marks तक के first to fifth semester के average marks के आधार पे आपकी short listing होगी और जो बच्चे qualify कर चुके हैं वो अगर fill up करते हैं तो उनके final marks पे इनकी जो short listing होगी वो short listing किया जाएगा अगर आप वहाँ पे short list कर लेते हैं तो आपको इनके SSB interview के लिए आपको बुलाया जाएगा short service selection यहाँ पे एक SSB interview होगा इनके धेर सारे centers हैं SSB के उन SSB में जाके आपको properly interview देना होगा अगर आप वहाँ पे final select होते हैं तो उसी की merit list जो है वो बना के आपको selection किया जाएगा यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है कि merit list would be prepared based on SSB marks तो SSB के marks में आपको जो भी बच्चे select होंगे वो final SSB के marks पे होगा यहाँ पे जो आपके BTEC के percentage है वो केवल short listing के लिए काम आएंगे यहाँ पे selection जो होगा वो यहाँ से होगा tenure of commission की बात करें तो पहले 10 साल का है फिर 2 साल 2 साल करके chart यानि total 14 साल का आपकी service होगी इसमें जिसमें 10 प्लस 2 प्लस 2 यह आपका ratio रहेगा पहले 10 साल रहेगा फिर 2 साल फिर 2 साल करके 2 tenure आपको दिया जाएगा वो भी depend upon the fitness अगर आपकी fitness अच्छी रहेगी तो उसके accordingly आपको service period दिया जाएगा आप बात करते हैं कि इसको apply कैसे कर सकते हैं तो apply करने के लिए आप joinindiannavy.gov.in पे आप चले जाएए वहाँ पर जाके आप properly इसको apply कर सकते हैं और apply करने के लिए आपके जितने भी जो documents हैं online आप upload करेंगे और properly आप apply करेंगे इसके अलावा मैं एक और आपको information बता दूँ कि आप हमारा genic learning app भी download कर सकते हैं जहाँ पे आपको technical non-technical से related materials अवलेबल रहते हैं और आप कैसे सरकारी नोकरी की तयारी करें उससे related चीज़े आपको available रहते हैं हमारे genic learning app पे तो genic learning app जरूर download कीजिए और अपनी government की तयारी को बिलकुल boost up पे रखिए और यहाँ से आप selection लीजिए हमारा telegram channel जरूर join कीजिएगा जहाँ पे सारी की सारी information related to सरकारी नोकरी वहाँ पे लगातार दी जा रही है और आपको इससे सारा benefit वहीं पे एक ही channel पे मिल जाएगा तो आप बने रही है इस channel पे मिलते हैं किसी next video पे thank you thank you to all